गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं? उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। देखिए, आज हम लोग जो है बात करने वाले हैं दस हज़ार एक सौ एक L R C latest update. जी हाँ, जिसमें हम लोग मेनली बात करने वाले हैं कि जो 2nd list है या उसको बोल सकते हैं कि waiting list कब तक आएगा। जी हाँ, कब तक आएगा। और एक और चीज़ बात करने वाले हैं कि Joining Date जो है, आ, जो तीसरा चांस दिया गया था उसका भी पीरियड जो है समाप्त हो चुका है। ठीक है, 7 अगस्त तक का डेट था, वो कंप्लीट हो चुका है। तो अभी तक कोई नोटिस विभाग के द्वारा क्यों नहीं दिया गया है, ठीक है, और आगे क्या होने वाला है, या फिर 2nd list बोलिए या waiting list बोलिए, कब तक जो है विभाग द्वारा इसके रिगार्डिंग कोई नोटिस देगा या कब तक यह लिस्ट जो है कि जारी करेगा, ठीक है, क्या करना चाहिए, आगे नहीं करना चाहिए, सब कुछ इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बारीकी से। इस वीडियो को पूरा देखिए और शेयर ज़रूर कीजिएगा अपने दोस्तों, करीबी और ग्रुपों में। तो चलिए बिना आ, देरी का शुरू करते हैं इस वीडियो को। देखिए, हम लोग जो है राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग द्वारा जो विभिन्न चार पदों पर संविदा आधारित ये जो नियुक्ति हुई है उसका जो नियमावली संशोधन करके जारी किया गया था, ठीक है, इसमें हम लोग देखेंगे कि waiting list का प्रावधान है वह किस कंडिका में है, क्या उसका नेचर है, सब कुछ देखने वाले हैं। पहले इस चीज़ को देख लेते हैं हम लोग, ठीक है। तो देखिए वीडियो को आराम से, ठीक है, समझते हुए देखिएगा। देखिए इसमें आ, जो भी चीज़ें हैं इसमें लिखा हुआ, ठीक है, वह स्पष्ट रूप से आपको बताएंगे। देखिए, बिहार विशेष सर्वेक्षण मानदेय आधारित संविदा नियोजन नियमावली 2019, देखिए पहली बार जो बहाली हुई थी संविदा आधारित 2019 में हुई थी। नियम 7 का प्रतिस्थापन उक्त नियमावली 2019 के नियम 7 को निम्नलिखित द्वारा प्रतिस्थापित किया जाता है, मतलब एक्सचेंज किया जा सकता है या स्थानांतरण किया जा सकता है, जो बोल सकते हैं आप। जो 2019 की नियमावली है उसको इस नियमावली द्वारा जो है प्रतिस्थापित किया जाता है। चयन की प्रक्रिया जो है, चयन की प्रक्रिया पता है आपको जो है एकेडमिक आपके एग्ज़ाम से जो मार्क्स मिलते थे, ठीक है, मतलब जैसे डिप्लोमा किए हैं, बीटेक किए हैं, तो आपका जो एग्रीगेट मार्क्स होता था उस बेस पे आप लोग का चयन हुआ था 2019 में, ठीक है। लेकिन उसको चेंज करते हुए क्या किया गया, पदों पर चयन बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद B C E C E board द्वारा आयोजित प्रतियोगिता परीक्षा कॉम्पिटिटिव एग्जाम के परीक्षा फल के आधार पर प्राप्त अनुशंसा के आधार पर की जाएगी। पदों का, पदों पर चयन, जी हाँ, देख सकते हैं कि अब जो है कि अब एग्जाम लिया गया है बी सी ई सी द्वारा और उनके द्वारा जो परीक्षा फल दिया गया है उसी के आधार पर नियुक्ति हुई है। लेकिन इसके आगे कुछ चलते हुए देखते हैं कि और क्या कुछ इसमें संशोधन किया गया या ऐड किया गया है। देखिए, दो हज़ार उन्नीस की नियमावली में आ, वेटिंग का कोई प्रावधान नहीं था, कोई नियमावली में जिक्र नहीं था। लेकिन यहाँ सबसे बड़ा हथियार है कि चयन की प्रक्रिया में पदवार कुल रिक्त के आ, कुल रिक्त के 50% तक का प्रतीक्षा सूची यानी वेटिंग का प्रावधान होगा। प्रतीक्षा सूची की अवधि का निर्धारण विभाग द्वारा किया जाएगा। देखिए इसका जो अवधि होता है, पीरियड होता है जो, या वैलिडिटी बोलिए। देखिए बहुत लोग बोलते हैं साल भर है, कोई बोलते हैं छः महीना, दो साल, मतलब ऐसा कुछ नहीं है। विभाग को जब तक मन करता है ना तब तक लेता है, ठीक है। तो वो इससे घबराने वाली बात ही नहीं है। चयन चालू योजना के वर्तमान योजना अवधि विस्तार तक मान्य होगा, आवश्यकता होने पर अवधि विस्तार किया जाएगा, ठीक है। चयन जो होगा चालू योजना के वर्तमान योजना अवधि विस्तार, ये जो है आ, जो संविदा जो है पीरियड को एक्सटेंड किया जाता है ना, उसके बारे में लिखा गया है, ठीक है। और आवश्यकता पड़ने पर इसका भी विस्तार होगा, ठीक। तो आप स्पष्ट देख लीजिए कि चयन प्रक्रिया में पदवार कुल रिक्त के 50% तक का प्रतीक्षा सूची का प्रावधान होगा, लेकिन अब तक ये वेटिंग का जो लिस्ट है ये नहीं दिया गया है, ठीक है। और जो सीटें जो खाली रह गई है उसके रिगार्डिंग जो है अब तक 2nd list दे देना चाहिए था, नहीं दिया गया है। और हम इसके बारे में विशेष तौर से बात करते हैं, आप लोग नियमावली देख चुके हैं, ठीक है। अब आगे हम बात करते हैं। देखिए जो फर्स्ट मेरिट लिस्ट से जो चयन हुआ, ठीक है, स्पेशल सर्वे एम्प्लॉयज़ का, तो अब तक उनको तीन मौका दिया गया है। जो लास्ट डेट था सात अगस्त 2024, अब उनको जो है तीन मौका दिया गया, उस जो चांस दिया गया उसका भी डेट समाप्त हो चुका है। लेकिन अब तक हम लोग देखे हैं कि जो लास्ट डेट था उसके पहले ही एक विभाग द्वारा नोटिस दे दिया जाता था, ठीक है, एक नोटिस विभाग द्वारा चिपका दिया जाता था, लेकिन इस बार नोटिस क्यों नहीं आया है, ठीक है। क्या विभाग द्वारा अब भी मौका दिया जाएगा क्या पहले मेरिट लिस्ट को, या नहीं दिया जाएगा? तो आप देखिए क्लियर कर लीजिए कि आप एक सप्ताह के अंदर में कोई नोटिस अगर आता है, ठीक है, नोटिस आता है तो उम्मीद रहेगा, मतलब एक सप्ताह आप इंतज़ार कर लीजिए, एक सप्ताह के अंदर में हो सकता है कि अगर चौथी बार, ठीक है, फोर्थ टाइम जो है कि मौका दे फर्स्ट मेरिट लिस्ट को। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि kanoongo को लेकर हो सकता है कि बहुत सारे kanoongo को आ, अब जाकर उनको एनओसी मिला हो, ठीक है, तो कहीं हो सकता है कि वो लोग रिक्वेस्ट करें विभाग से तो वो मौका दे सकते हैं, ठीक है, दे सकते हैं। अन्यथा अगर एक सप्ताह के अंदर ऐसा कुछ नहीं आता है नोटिस, तो समझ लीजिए कि आगे का जो फर्दर कार्रवाई होगा waiting list के लिए या 2nd list के लिए, वो शुरू हो जाएगा। तो मेरे हिसाब से एक सप्ताह देखना जायज़ होगा, ठीक है। और बात कर ले कि इसके बाद जो होगा एक नोटिस, अगर मान लेते हैं कि चौथा मौका नहीं दिया जाता है, आ, किसी अभ्यर्थी द्वारा रिक्वेस्ट नहीं किया जाता है, तो फिर आपको ऐसा कुछ नोटिस देखने को मिलेगा जिसमें लिखा गया रहेगा, जिक्र किया रहेगा कि जो पहली मेरिट लिस्ट से जो भी कर्मचारी चयनित हुए हैं और जो अपने नियुक्ति पत्र को नहीं प्राप्त किए हैं, एवं नियुक्ति पत्र प्राप्त कर ज्वाइनिंग नहीं किए हैं निर्धारित समय तक, तो उनको ये मानते हुए कि वो इस जॉब के लिए इच्छुक नहीं है, उनका अभ्यर्थित्व रद्द किया जाता है और आगे की कार्रवाई की जाती है। ठीक है, ऐसा कुछ लिखा जाएगा और उसके एक दो दिन में मतलब मीटिंग वीटिंग किया जाएगा विभाग के द्वारा, बड़े बड़े अधिकारी रहेंगे और मीटिंग करते हुए उसमें निर्णय लिया जाएगा कि जो खाली सीट है, जो रिक्त रह गया है, जो वेटिंग का प्रावधान हम लोगों ने दिया है, उस उसके रिगार्डिंग कुछ करना है। तो पहले लिस्ट को निरस्त करेगी विभाग और उसके बाद ही जो है मीटिंग में निर्णय ले, लेगी कि 2nd list जो खाली सीट रह गए हैं उसको 2nd list या वेटिंग लेकर जो है आप लोगों का नियुक्त करवाया जाए, ज्वाइनिंग करवाया जाए। देखिए, मुझे लगता है कि एक सप्ताह जो है कि आप लोग को रुकना चाहिए और उस बीच में अगर चौथी बार मौका नहीं दिया जा रहा है मेरिट लिस्ट को, तो आगे फर्दर हो सकता है कि 2nd list जो है बनाया जाए और 2nd list से जो चयन होंगे उनको नियुक्त करवाया जाए। ठीक है, तो मुझे लगता है कि एक सप्ताह इसमें और आगे जो प्रोसेस होने वाला है पंद्रह दिन उसमें भी चला जाएगा। ठीक है, मतलब लगभग लगभग जो है कि अगस्त का महीना आपको इसी समय चला जाएगा, मतलब डिसीजन लेने में और पेपरबाजी होगा, नोटिस निकलेगा, फलना चिलना जो भी होगा। अगर फिर भी अगर अगस्त के लास्ट वीक तक या अगस्त के थर्ड वीक तक अगर कोई नोटिस नहीं आता है पहले मेरिट लिस्ट को निरस्त करने के लिए या आगे फर्दर कार्रवाई के लिए या 2nd list के लिए, तो मुझे लगता है कि थोड़ा सा सिचुएशन जो है पेचीदा हो गया है और थोड़ा सा मुश्किल है, बस थोड़ा सा मुश्किल है। आप लोगों को आ, जो नियमावली में आ, बातें लिखी गई है, दर्ज है, जो नियम बनाया गया है, वह उसका जो है प्रिंट लेकर आपको विभाग जाना चाहिए, विभाग से बात करना चाहिए, स्पष्ट करना चाहिए विभाग से कि विभाग के द्वारा जो है कि 2nd list कब दिया जा रहा है, वेटिंग के लिए कब आ, कुछ नोटिस दिया जा रहा है। ठीक है, तो आपको बात करना पड़ेगा, मिलना पड़ेगा और ये आपको जो है कि हम अगस्त के लास्ट वीक में जाना चाहिए। ठीक है, और मेरे हिसाब से दो वीक आप लोग रुक जाइए, दो वीक के अंदर में कुछ ना कुछ नोटिस ज़रूर आएगा, कुछ अच्छा जो है समाचार ज़रूर आएगा, क्योंकि नियमावली में है तो हंड्रेड परसेंट ही होने वाला है। आप फिर नहीं होता है तो आप लोग विभाग जाने का प्रयास कीजिए, पच्चीस पचास सौ के भीड़ में जाइए, जनसंख्या में जाइए, ताकि प्रेशर बने उन पर। ठीक है, तो यही कुछ अपडेट था। और अंदरूनी अपडेट बता दे, कुछ अपडेट बता दे कि कुछ लोग जो गए थे, लगभग आठ को गए थे, तो उनके द्वारा पॉजिटिव ही जो है रिस्पांस दिया जा रहा है कि विभाग बोला है कि आ, अगर चौथी बार मौका नहीं दिया जाएगा तो हो सकता है इस महीने में 2nd list या waiting list निकाल दिया जाए। ठीक है, तो ये पॉजिटिव रिस्पांस आया है। ठीक है, और आप लोग को भी पॉजिटिव रहना है, अगर नहीं होता है तो लास्ट वीक में आप लोग ज़रूर एक बार विभाग को विजिट कीजिए। ठीक है, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा।